हेलो दोस्तों दोस्तों आप देख रहे हैं अपना चैनल tecki ajay tecki ajay ajaybudaniya मैं आपका दोस्त। तो इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं block scope क्या होता है और ग्लोबल स्कोप क्या होता है, block scope और function scope ये दोनों क्या होते हैं, इनमें क्या डिफरेंस है, आपने कई बार ये नाम सुने होंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। बाय the way अगर डायरेक्ट इस वीडियो पे तो मैं आपको काइंडली सजेस्ट करूंगा कि आप ये वीडियो यहाँ से देखना चालू करें, इस Playlist से। ये Playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसको एक्सेस कर सकते हो बिकॉज काफ़ी अच्छी Playlist है और आपको काफ़ी अच्छा इन डेप्थ JavaScript का अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो देखो सबसे पहले block scope, देखो block scope से पहले क्या है, ये block scope आपने आया था दो मतलब 2016 के अंदर जब ई एस सिक्स आया था। ई एस सिक्स से पहले क्या होता था, अपने पास दो थे, function scope था और ग्लोबल स्कोप था। Block scope दो ई एस सिक्स के बाद आया था। Block scope क्या होता है, मान लो कि मैंने सिंपल सा ये दो एक मैं ये सिंपल सा एक block है, ठीक है, इस और इस ब्रैकेट के बीच में एक block है, ठीक है। मैंने सिंपल सा यहाँ पे कर दिया let v equal to Vijay, मैंने इतना किया। मैं इसको डायरेक्ट कंसोल करूंगा, यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग वी, तो यहाँ पे देखो reference error v is not define. तो क्या लेट क्या होता है अपना, ये है अपना block scope और इसको हम function scope भी बोल सकते हैं। बाय द वे इसको हम पहले function scope ही बोलते थे। ये अपना block scope, ठीक है, समझ पा रहे हो, ये अपना block scope, इसके अंदर आप कोई भी कोड लिखोगे वो इतना ही रहेगा। तो सबसे पहले इसकी बात करते हैं कीवर्ड के थ्रू। देखो लेट, लेट कीवर्ड होता है ना, लेट सबसे पहले वार की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो वार कीवर्ड अपने पास होता है ग्लोबल स्कोप का कीवर्ड। इसका क्या मतलब है ग्लोबल स्कोप का मतलब, जैसे ये मैंने अभी लेट वी करके बनाया, अगर मैं इसको वार करके बनाऊं, वार इक्वल टू वी, तो आप एक चीज देखो, वार इक्वल टू वी करके मैंने बनाया, तो यहां पे देखो डायरेक्टली इसको एक्सेस कर पा रहा हूं इसके बाहर भी। तो वार क्या है, वार जो है, var is a global scope variable. Var के ग्लोबल स्कोप वेरिएबल का आर्ग्यूमेंट है, ठीक है, आर्ग्यूमेंट सॉरी आर्ग्यूमेंट नहीं, एक वार क्या है, इसका हम ग्लोबल वेरिएबल क्रिएट करने में यूज लेते हैं। वार को आप यूज करके कहीं भी आप वार को यूज कर दो एक बार, उसके बाद आप यूज कर सकते हो, ठीक है। बट लेट और const के केस में ऐसा नहीं है। तो लेट मैं a equal to f equal to कर दूं tecki ajay, और मैं const भी ऐसे ही कर दूं, const k equal to hey dear, ठीक है, या हे डियर थोड़ा नहीं हे कर देते हैं, ठीक है, सिंपल सा, I think that should be good, ठीक है। तो हम क्या है वी को अब मैं सिंपल सा एफ को प्रिंट करूंगा, एफ को जैसे प्रिंट करूंगा तो आपको पता है एरर आएगा, रेफरेंस एरर आएगा। But in the case of k, k क्या केस में आप देखो क्या आएगा, कि k is the also not define, ठीक है। तो वार क्या, वार होता है अपना ग्लोबल कीवर्ड, और वहीं लेट और const को हम यूज करके, लेट और const कीवर्ड को यूज करके बनाएंगे तो वही अपने बनेंगे block scope और function scope कीवर्ड, ठीक है। तो इनको हम कैसे यूज लेंगे, ठीक है। मान लो मैं यहाँ पे बनाता हूँ, जैसे कि मैं एफ के अंदर डाल देता हूँ फाइव, या tecki ajay is good, मैंने ऐसे क्या tecki Ajay is good जो कि हम हैं, तो सिंपल सा कंसोल डॉट लॉग मैं करता हूँ। अब मैं यहाँ पे कर देता हूँ सबसे पहले वी, या वी को भी एक डाल देता हूँ, हेलो कर देता हूँ, हेलो, ठीक है। तो हेलो मैंने किया, अब यहाँ पे मैं डालूंगा सबसे पहले वी, वी मैंने दिया, वी प्लस मैं यहाँ पे एक खाली स्ट्रिंग दे दूंगा, इसके बाद यहाँ पे प्लस मैंने दिया, यहाँ पे डाल दूंगा एफ, ठीक है, एफ दिया, फिर प्लस मैंने किया, फिर एक खाली स्ट्रिंग दी। मैं बाय the way एक वो एक अच्छा कुछ स्ट्रिंग सी बनाने के लिए हम यहाँ पे स्ट्रिंग लिटरल भी, लिटरेट भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं अभी नहीं कर रहा, ठीक है। तो देखो hello tecki Ajay is a good ये आ रहा है, बट वही मैं इसको डायरेक्टली बाहर ले आऊँ, समझ रहे हो, इसको यहाँ से कमेंट आउट करूँ, मैं सेम जो चीज़ है इसको बाहर ले आऊँ, इस केस में एक अलग चीज़ आएगी। एक सेकेंड, गलत हो गया, ठीक है। अभी यहाँ पे देखो एफ इज नॉट डिफाइन, तो यहाँ पे एफ क्या डिफाइन नहीं है। वहीं मैं इसको अगर वार करके बनाऊं, तो वार करके अगर मैं बनाऊं तो आप एक चीज देखो, वार करके मैंने जैसे बनाया तो वार करके इस केस में भी एकदम सेम प्रिंट होगा, hello tecki Ajay is good, इस केस में भी एकदम सेम प्रिंट होगा, hello tecki Ajay is good, ठीक है। तो आशा करता हूं आपको समझ में आ गया होगा कि block scope क्या होता है और ग्लोबल स्कोप क्या होता है, ठीक है। मैं इसको एक एग्जांपल से और समझता हूँ, एक एग्जांपल और लेता हूँ, ठीक है, तो आपको काफी अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो, ठीक है। मैं एक function बनाता हूँ, function यहाँ पे हे एक function बनाया, ही करके ही बन गया, but that should be good, ठीक है, ठीक है। अब ये अपना हो गया function. अब इस function के अंदर मैं क्या करना चाहता हूँ, लेट v इक्वल टू मैंने दिया 45, ठीक है। अब वी मैंने 45 किया, मैं सिंपल सा मैं यहाँ पे करूंगा वी 45 एक मैं बाहर बना देता हूँ, var t equal to nine, t हो गया 9, ठीक है, 89, चलो 89 हो गया, that should be good, no problem. तो डॉट मैं कंसोल डॉट लॉग कर दूंगा यहाँ पे, सिंपल सा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो v प्लस अगर मैं t कर देता हूँ, अब यहाँ पे देखो v प्लस टी मैंने किया, तो मैंने सिंपल सा इस function को मेरे को कॉल भी करना पड़ेगा, ही को मैंने कॉल किया, तो देखो 134 आ गया, ठीक है, समझ पा रहे हो, इस टाइप से हो गया। बट वही मैं इस लेट को अगर बाहर यूज करना चाहूँ, इस कंसोल को मैं अगर बाहर कर दूं, तो यहाँ पे क्या जो वी का स्कोप है ना वो इतना ही है। मैं सिंपल सा वी को अगर बाहर भी यूज करना चाहूँ ना, तो यहाँ पे अगर मैं वी को करूँ, वी को, तो आप देखो क्या आएगा अपने पास, वी अपना ऑलरेडी अपने पास है, तो वी टी कर देता हूँ मैं इसको, वी टी अगर करता हूँ तो आपके पास आएगा अनकोट रेफरेंस एरर, ठीक है, ये आ गया अपने पास। वहीं मैं इसको अगर वार करके करूं, अब एक इस चीज में भी आप देखना, अगर मैं वार करके ऐसे करूं तो आप एक देखना एक चीज, रेफरेंस एरर आ रहा है अभी भी अपने पास, V T is the not define, ये आ रहा है, समझ पा रहे हो। तो ये होता है अपना function scope, ठीक है, ये अपना होता है block scope जो कि दो ब्लॉकों में लिखा होता है, ये अपना function scope, और जो इसके बाहर जो यहाँ पे लिखोगे वो होगा अपना एनवायरमेंट या ग्लोबल वेरिएबल, उसको आप बोल सकते हो, ठीक है। भाई मैं आपको एक चीज दिखाऊं, जैसे कि वीटी है, हमने क्या अभी तक क्या देखा है कि जो लेट कांस्टेंट है उसको हम अंदर नहीं यूज कर सकते हैं, बट लेट को अगर मैं जैसे कि ये है, इसको मैं अगर लेट यहां पे कर दूं Let V T equal to forty five मैंने किया और टी को भी मैंने 45 कर दिया, ठीक है, इसको भी मैंने 45 कर दिया, इसको भी मैं अगर लेट से कर देता हूं, इसको चाहे वार से करो, अब मैं इन दोनों को यहाँ पे अंदर यूज कर पाऊंगा इजीली, ये यूज भी होंगे, समझ पा रहे हो आप। तो मैं यहाँ पे देखो आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे मैं एक तो टी करता हूँ, टी के अंदर ऐड कर देता हूँ वी टी, तो मैंने वी टी किया। अब चीज़ देखो जैसे मैंने ऐड किया तो नब्बे, नाइन्टी प्लस नाइन्टी, तो मैं ये क्या है, ये अपना भी है ग्लोबल के अंदर, तो ग्लोबल में जो भी कोई वेरिएबल रहेगा वो सबके लिए एक्सेसिबल होगा, ठीक, क्योंकि जो ग्लोबल स्कोप है वो सबके लिए एक्सेसिबल होगा। बट ये जैसे block scope में जाएगा फिर बस जो वार होता है, वार तो block scope से ग्लोबल स्कोप में आ जाएगा, सब एक्सेस कर सकते हैं। बट आप लेट और const को अगर एक block scope में डाल दिए हो तो उसको आप एक्सेस नहीं कर पाओगे, because जो लेट और const है वो होते हैं अपने Block Level, block scope के होते हैं, बट वार होता है अपना ग्लोबल स्कोप का। तो आशा करता हूं आपको स्कोप समझ में आ गया होगा, लेट, const और वार का स्कोप समझ में आ गया होगा। और block scope क्या होता है, function scope क्या होता है, ग्लोबल स्कोप क्या होता है, ये तीनों स्कोप क्या होते हैं, इनको हम कब यूज लेते हैं, ठीक है। देखो आपको कुछ ऐसे वेरिएबल जैसे कि पाई की वैल्यू वो आपको पूरे प्रोग्राम में यूज लेनी है तो आप उसको ग्लोबल में डिफाइन कर सकते हो, बट आपका एक यूजर है, ठीक है, उस यूजर का डाटा चेंज होगा विद the stage. जैसे कि एक function कॉल हो रहा है, एक function कॉल हो रहा है यूजर के लिए जो कि यूजर की एज बताएगा, ठीक है, और एक function कॉल हो रहा है जो कि यूजर की कोई और चीज बताएगा, ठीक है। तो इन दोनों के अंदर जो जो चीजें हैं, जैसे कि एज वेरिएबल दोनों में सिमिलर है, बट दोनों के अलग अलग function, तो वो दोनों वेरिएबल हैं अलग अलग, नाम सेम है बट दोनों function वेरिएबल में स्टोर अलग अलग चीजें कर सकते हो और दोनों टोटली डिफरेंट हैं। अलग अलग function के अलग अलग वेरिएबल टोटली डिफरेंट होते हैं, बट इसमें कंडीशन है, जैसे कि हमने पढ़ी थी lexical environment, lexical scope, condition की लेक्सिकल स्कोप वे उस function के अंदर वो function ना हो, function के पैरेलल में वो function हो सकता है तो वो मैटर नहीं करता है, बट function के अंदर वो function ना हो, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आशा करता हूं आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। और चैनल पे पहली बार चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो करो लाइक, और अपने दोस्तों के साथ ये जो playlist है इसको शेयर करो, क्योंकि ये काफ़ी इन्फॉर्मेटिव playlist है और आपको काफ़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद हम रिएक्ट की बात करेंगे, रिएक्ट पढ़ना चालू करेंगे। इसके बाद हम रिएक्ट के बाद रिडक्स टूल किट और नेक्स्ट जेएस पे जाएंगे, फिर एंगुलर करेंगे, काफ़ी अच्छी चीज़ें करने वाले हैं। तो चैनल से जुड़ जाइए और काफ़ी आपको भी काफ़ी नॉलेज मिलेगा, और सपोर्ट के लिए तो बंदा हाजिर है, तो क्या चाहिए हो, ठीक है। तो देखो कोड करते रहो, क्योंकि कोड के बिना प्रोग्रामिंग बहुत मुश्किल है, ठीक है दोस्तों। तो लाइफ को एंजॉय करते रहिए और ऐसे ही सीखते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care, bye bye.